ये आपका आज का संपादकीय पार्ट है, editorial वाला पार्ट है। और इस तरह के जो editorial होते हैं, जो आर्टिकल्स होते हैं, वो आपके प्रीलिम्स के लिए, मुख्य परीक्षा के लिए, जब आप लोग आंसर राइटिंग करते हैं, निबंध लिखते हैं और इंटरव्यू में भी हर जगह मदद पहुंचाता है। एक सामान्य जानकारी भी आप लोगों को यहाँ से मिलती है। तो जितने अच्छे अच्छी आर्टिकल मिला करें आप लोग पढ़ा करिएगा, उसमें जो काम के पॉइंट हुआ करेंगे उन्हें नोट भी कर लिया करिएगा, ठीक है। ओबीसी आरक्षण से खिलवाड़, और आप देखते हैं कि लोकसभा चुनाव चल रहा है तो आरक्षण की बातें भी खूब हो रही हैं। तो लोकसभा चुनाव में पंथ या फिर मजहब के आधार पर आरक्षण के मुद्दे को सांप्रदायिक करार देने वालों के लिए कलकत्ता उच्च न्यायालय का फैसला एक आघात बनकर आया। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी द्वारा न्यायालय के आदेश के विरुद्ध प्रकट नाराजगी बताती है कि अन्य पिछड़ा वर्ग के नाम पर मुस्लिम समुदाय को ज्यादा से ज्यादा आरक्षण देने के असंवैधानिक, अनैतिक और समाज विरोधी फैसले पर वह केवल वोट के लिए यानी राजनीतिक कारणों से अड़ी रहना चाहती हैं। मुस्लिमों को ओबीसी में शामिल कर लिया गया था, उन्हें ओबीसी का प्रमाण पत्र दे दिया गया था, उसी पर बातें हो रही हैं। कर्नाटक में भी इसी तरह का मामला चल रहा है। और आप देखते हैं कि बंगाल की सत्ता में आने के बाद ममता सरकार ने पांच लाख से ज्यादा ओबीसी प्रमाण पत्र जारी किए, उनमें से अधिकांश मुस्लिम समुदाय के लोगों को मिले हैं। और उच्च न्यायालय के अनुसार इन जातियों को ओबीसी घोषित करने के लिए वास्तव में रिलीजन एकमात्र मानदंड प्रतीत होता है। और आप देखिए, हमारा मानना है कि मुसलमानों की सतहत्तर श्रेणियों को पिछड़ों की रूप में चुना जाना पूरे मुस्लिम समुदाय का अपमान है। सतहत्तर श्रेणियों को ओबीसी में शामिल करने से स्पष्ट होता है कि इसे वोट बैंक के रूप में देखा गया। न्यायालय की ये टिप्पणी असाधारण है, लेकिन ये केवल तृणमूल और ममता बनर्जी ही नहीं बल्कि देश के उन सभी राजनीतिक दलों, सरकारों और नेताओं के वास्तविक चेहरे को उजागर करती हैं जो अन्य पिछा पिछड़ों के नाम पर केवल वोट के लिए मुसलमानों को असंवैधानिक रूप से आरक्षण का लाभ देने के लिए इसी तरह के कदम उठा रहे हैं या उठाने की तैयारी में हैं। वास्तव में आप देखिए, भारत के हर नागरिक को अवसर की समानता उपलब्ध कराने के लिए संवैधानिक तरीकों से व्यवस्था होनी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने ईडब्ल्यूएस यानी कि आर्थिक रूप से कमजोर समूहों के लिए दस प्रतिशत आरक्षण दिया, जिसमें मजहब का बंधन नहीं है और उसमें हिंदुओं के साथ मुसलमान भी शामिल हैं। विरोध केवल पिछड़े दल, दलित और जनजातियों का हक मारकर असंवैधानिक तरीके से वोट बैंक के लिए मुसलमानों को आरक्षण देने का है। और बंगाल में वाम मोर्चा सरकार ने दो हज़ार दस में एक अंतरिम रिपोर्ट तैयार कर कराकर अन्य पिछड़ा वर्ग की सूची बनाई, उसे ओबीसी के ए नाम दिया। सरकार ने बैकवर्ड मुस्लिम शब्द का प्रयोग करते हुए उनके लिए दस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की। इनमें ऐसे बयालीस समूह बनाए गए जिनमें इकतालीस केवल मुस्लिम समुदाय के थे। दो हज़ार ग्यारह में ममता के बनर्जी के नेतृत्व में जब तृणमूल सत्ता में आई तो उसने कोई अंतिम रिपोर्ट प्राप्त किए बिना ही ग्यारह मई दो हज़ार बारह को पैंतीस।
ऐसे वर्गों या श्रेणियों को शामिल किया जो मुस्लिम थे। इनमें से आप देखिए नौ ओबीसी ए एवं छब्बीस ओबीसी बी में शामिल किए गए और इस तरह कुल सतहत्तर वर्ग या श्रेणियां हो गई। बंगाल में बंगाल पिछड़ा वर्ग आयोग और सरकार ने इसके लिए द्रुत गति से काम किया। नियमानुसार ना कोई अधिसूचना जारी हुई, ना छानबीन की गई और ना ही किसी तरह का आवेदन मांगा गया और ना ही इस सामान्य नियम का पालन किया गया। जिन्हें इस पर आपत्ति हो वे उसे दर्ज करें। न्यायालय ने लिखा है कि ममता सरकार ने फैसला लेते समय ऐसा कोई आंकड़ा नहीं दिया जिससे स्पष्ट हो सके कि बंगाल सरकार की सेवाओं में इस समुदाय को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिला और अनारक्षित पूरे समुदाय को शामिल करने के लिए इस तरह की अपर्याप्तता का प्रमाण आवश्यक है। साफ है कि वोट के लिए मुसलमानों को आरक्षण देने के मामले में किसी तरह के नियम कानूनों के पालन कानून के पालन की आवश्यकता ममता सरकार ने नहीं समझी। और इस फैसले से साबित हो गया है कि भाजपा तथा अन्य हिंदू संगठनों द्वारा ममता बनर्जी पर वोट बैंक के लिए पिछड़ों का हक हक मारकर मुस्लिम समुदाय को आरक्षण देने के लिए असंवैधानिक तरीके से उपयोग करने का आरोप सही था। वोट के लिए आपको एक समुदाय को खुश करना है तो वहाँ नियम, कानून और संविधान तथा आरक्षण की वास्तविक अवधारणा या सिद्धांत आड़े नहीं आते हैं। यह जानकर आश्चर्य होगा कि बंगाल में एक सौ उन्यासी जातियां अन्य पिछड़ा वर्ग में शामिल हैं। इनमें से इनमें 118 मुस्लिम है, यानी हिंदू पिछड़ी जातियों की संख्या केवल इकसठ है। जरा सोचिए कि जिस राज्य में करीब 70 प्रतिशत आबादी हिंदू हो, वहां अन्य पिछड़ा वर्ग की सूची में उसकी भागीदारी 33 प्रतिशत के आसपास कैसे हो सकती है? क्या यह हिंदू समाज के पिछड़े वर्ग के साथ धोखा या फिर और अन्याय नहीं है? इसे मुस्लिम तुष्टीकरण का शर्मनाक नमूना ना कहें तो क्या कहें? भारत का संविधान किसी भी तरह रिलीजन या पंथ या मजहब को आरक्षण का आधार नहीं मानता है। वर्ष 2018 में मोदी सरकार ने जब पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया तो राज्यों को राज्य स्तर पर पिछड़ा वर्ग की सूची में जातियों को शामिल करने की स्वतंत्रता दी, स्वतंत्रता मिली और कई राज्यों कई राज्यों ने बड़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय को इनमें शामिल कर लिया। बंगाल में आप देखते हैं इकतीस इकहत्तर जातियों को ममता सरकार ने पिछड़ा वर्ग में शामिल किया और जिसमें आप देखिए पैंसठ मुस्लिम समुदाय समुदाय से संबंधित हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने बंगाल सरकार ने से इस संदर्भ में औपचारिक पत्र लिखकर पूछताछ की और इसका यथेष्ट उत्तर आयोग को नहीं मिला। आयोग ने यह भी पूछा कि आखिर मुसलमानों के अंदर जो पिछड़ी जातियां शामिल हैं, वे जातियां हिंदुओं में कहाँ चली गईं। बताया यह गया कि इनमें से अधिकांश ने मतांतरण कर लिया। उल्लेखनीय है कि बंगाल में उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद मुसलमानों की आबादी तेजी से बढ़ने शुरू हो गई, जो आगे रुकने रुकनी चाहिए थे। इसमें गिरावट नहीं आई। तब क्या मुस्लिम समुदाय को पिछड़ा वर्ग में शामिल करने के कारण हिंदू जातियां वाकई मतांतरित होकर मुसलमान बन गईं? यदि यह सच है तो इससे भयावह स्थिति कुछ नहीं हो सकती है। वोट बैंक के लिए पार्टियां तुष्टिकरण में किस सीमा तक जा सकती हैं, इसका इससे सटीक उदाहरण दूसरा नहीं हो सकता है। यह स्थिति केवल बंगाल तक नहीं है। पिछड़ा वर्ग आयोग ने पाया कि राजस्थान में अन्य पिछड़ा वर्ग आरक्षण का बड़ा हिस्सा मुस्लिम समुदाय के पास जा रहा है और यह स्थिति कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सहित कई राज्यों में है। इसके लिए अलग अलग तरीके अपनाए गए हैं। कहीं कहीं तो क्रीमी लेयर के नियम ऐसे बनाए गए हैं जिसमें हिंदू पिछड़ी जातियां आरक्षण की अर्हता से बाहर चली जाएं और मुस्लिम जातियां उसके दायरे में आ जाएं। लेखक वरिष्ठ रा, पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक हैं, इनका नाम है अवधेश कुमार, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। और मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूँ कि देखिए, आरक्षण रिजर्वेशन का मुद्दा बड़ा विवादित है, इस पर आप लोग सोच समझ कर कुछ लिखा करिएगा, सोच समझ के बोला करिएगा। इसके पॉजिटिव पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट सब पर ध्यान देना है आपको, एक तरफा नहीं भाग लेना है, क्योंकि वो इस पर काफ़ी चर्चाएं भी हो रही हैं। और देखिए, पिछड़ा वर्ग की बात करें तो एक सौ दोवां संविधान संशोधन हुआ था ना दो हज़ार अठारह में, तब इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया था। और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें ना तो इसकी स्थापना चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। विकसित देश के सपने को तोड़ते हादसे, जिस तरह के हादसे हो रहे हैं ना उसी को बात हो रही। बीते सप्ताह गुजरात के राजकोट शहर में एक गेमिंग जोन में पैंतीस लोग जलकर मर गए। इस भयावह घटना के कुछ दिन बाद दिल्ली के एक बेबी केयर सेंटर में सात बच्चे आग लगने के कारण काल के गाल में समा गए। यानी कि बच्चों को भविष्य कहते हैं हम लोग देश का, लेकिन आप सोचिए कि उनका जीवन शुरू होने से पहले ही अंत कर दिया गया। और आप सोचिए कि जो इस तरह के केयर सेंटर हों और भी जो भी चलाए जाते हैं, ये नियमों की धज्जियां उड़ा के चलाए जाते हैं, कोई देखने वाला नहीं रहता है। बाद में कोई दुर्घटना होती है फिर जागते हैं, सरकारें जागती हैं, संगठन जागते हैं, प्रशासन जागता है, फिर कुछ दिन बाद सो जाती हैं। और इन दोनों घटनाओं में साझा केवल यही नहीं कि घटना का कारण आग लगना है, इसके अलावा भी बहुत कुछ साझा है। और साझा है, जैसे यह राजकोट के गेमिंग जोन में अग्निशमक विभाग ने अनापत्ति प्रमाण पत्र हासिल नहीं किया था। यही बात दिल्ली के बेबी केयर सेंटर के बारे में भी सामने आई। इसमें भी ना तो आग से बचाव के उपाय कर रखे थे, ना ही अग्निशमक विभाग से अनापत्ति प्रमाण पत्र ले रखा था। और गेमिंग जोन के मामले में यह भी सामने आया है कि राजकोट नगर निगम ने उसके संचालन के लिए ना तो कोई लाइसेंस दे रखा था और ना ही और संचालकों ने अन्य किसी नियामक संस्था से कोई अनुमोदन प्राप्त किया था। यही कहानी दिल्ली में बियर बेबी केयर सेंटर की भी है। उसके लाइसेंस की अवधि समाप्त हो गई थी, लेकिन इसके बावजूद वह अवैध रूप से चल रहा था। अगर आप देखते हैं कोई जांच के लिए आए तो उसे पैसे थमा देते हैं तो काम चलता रहता है। बाद में कोई फिर घटना होती, फिर सामने आता है कि अच्छा इसका लाइसेंस नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था। और स्पष्ट है कि कोई भी यह देख देखने जांचने वाला नहीं था कि इसके इलाके में कोई अवैध काम तो नहीं हो रहा है। एक भ्रष्टाचार बहुत बड़ी समस्या है, मानिए या ना मानिए आप। गेमिंग जोन या बेबी केयर सेंटर चलाना कोई ऐसा काम नहीं है जिसे गुपचुप रूप से किया जा सके। बेबी केयर सेंटर में पांच बच्चों की देखभाल की सुविधा थी, लेकिन इसमें उसमें बारह नवजात भर्ती थे, चूंकि किसी को परवाह नहीं थी और इसलिए इस सेंटर में ना तो अग्निशमक यंत्र था और ना ही कोई आपातकालीन निकास। इससे भी गंभीर बात यह थी कि यहाँ ऑक्सीजन के सिलेंडर रखे हुए थे। इसका मतलब है कि हादसे को नियंत्रण नियंत्रण देने की तैयारी नियंत्रण देने की तैयारी थी। ऐसी ही घटना तैयारी राजकोट के गेमिंग जोन में भी देखी गई। वहाँ लोगों का प्रवेश हो रहा था और वेल्डिंग का काम भी चल रहा था। चूंकि लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, इसलिए राजकोट की घटना पर भी नेताओं ने अपने संवेदना व्यक्त की और दिल्ली की घटना पर भी। दोनों जगह प्रशासन शासन प्रशासन ने थोड़ी सख्ती का परिचय तो दिया, लेकिन इसके नतीजे में ऐसा कुछ विशेष नहीं हुआ जो नजीर बन सके। राजकोट में गेमिंग जोन चलाने वाले संचालकों को गिरफ्तार कर लिया गया? तो दिल्ली में बेबी केयर सेंटर चलाने वाले डॉक्टर को। प्रश्न यह है कि दोनों की ही जगह अग्निशमक अग्निशमन विभाग और नगर निकाय के किसी अधिकारी अथवा कर्मचारी को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? और जैसे आप देखते हैं कि गुजरात सरकार सरकार से कोई यह नहीं पूछ रहा है कि नगर निगम और अग्निशमन विभाग के किसी अधिकारी कर्मचारी को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। वैसे ही दिल्ली सरकार से कोई यह सवाल नहीं कर रहा है कि अग्निशमक विभाग, नगर निगम और स्वास्थ्य विभाग के किसी अधिकारी कर्मचारी की गिरफ्तारी की जरूरत क्यों नहीं समझी गई। कायदे से तो दोनों शहरों के संबंधित अधिकारी कर्मचारियों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का मुकदमा चलना चाहिए। राजकोट और दिल्ली के मामले में इकलौते ऐसे प्रकरण नहीं है जिनमें सरकारी तंत्र को जवाबदेही से दूर रखने की कोशिश की गई है। इस तरह के मामले रह रहकर होते ही रहते हैं और उनमें बड़ी संख्या में लोग जान गंवाते हैं अथवा घायल होते हैं, लेकिन नियामक तंत्र के तंत्र के उन लोगों को कभी भी कटघरे में नहीं खड़ा किया जाता जिसकी अनदेखी और आप देखेंगे कि लापरवाही के चलते जन जानलेवा घटनाएं होती रहती हैं। इसका उदाहरण मुंबई में एक विशाल का होर्डिंग गिरने से कई लोगों की मौत हुई। यह विशाल का होर्डिंग अवैध रूप से लगा था और लेकिन आप देखेंगे किसी की नज़र में नहीं आ रहा था। जब यह गिर गया और उसमें कई लोगों की जान चली गई तो सरकारी तंत्र से उसने उससे अपना पलड़ा झाड़ लिया। होर्डिंग लगवाने वाला तो गिरफ्तार हो गया, लेकिन नगर निकाय के किसी अधिकारी कर्मचारी को गिरफ्तार करने की आवश्यकता नहीं समझी गई। कोई नहीं जानता कि क्यों भा, भारत एक बड़ी आबादी वाला देश है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि सरकारी तंत्र की लापरवाही से रह रहकर हादसे होते रहें और उनसे बड़ी संख्या में लोग मरते रहें। दुर्भाग्य से अपने देश में यही हो रहा है, जब कोई बड़ी घटना घट जाती है उसमें अधिक संख्या में लोग मारे जाते हैं तो शोक संवेदनाओं का तांता लग जाता है और फौरी कार्रवाई करने के साथ ही उच्च स्तरीय जांच के आदेश दे दिए जाते हैं, लेकिन कुछ समय बाद उन्हें कारणों से वैसी ही घटनाएं फिर सामने आती हैं जैसे पहले हो चुकी होती हैं। और यही कारण है कि ना तो हादसे कम हो रहे हैं, ना ही उनमें जान गंवाने वालों की संख्या में कमी आ रही है। हादसे दुनिया भर दुनिया में हर कहीं होते हैं, लेकिन विकसित और विकासशील देश कम से कम उनसे सबक लेते हैं और ऐसी व्यवस्था करते हैं जिससे बार बार ऐसी जैसी एक जैसी घटना हादसों से हादसे ना हो। और भारत में कोई सबक सीखने से इनकार किया जा रहा है। यही कारण है कि विकसित देश बनने के संकल्प को साकार करना कहीं अधिक कठिन दिख रहा है। अपने देश में हर तरह के नियम कानून है, लेकिन उनके उल्लंघन की जैसी सुविधा यहाँ है भारत में, वैसी शायद आप देखेंगे शायद ही किसी विकासशील और विकसित राष्ट्र का स्वप्न देखने वाले देश में हो। भारत में लोग किस कदर किस कदर कदम कदम पर नियम कानूनों का ठडस के साथ उल्लंघन करते हैं और सरकारी तंत्र में बैठे लोग उनकी मदद करने या फिर उनसे अपराध को ढकने के लिए तैयार रहते हैं। इसका शर्मनाक उदाहरण पुणे का कार हादसा भी है। दैनिक लेखक दैनिक जागरण में एसोसिएट एडिटर हैं, इनका नाम है राजीव सचान, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। ये हमारा देखिए प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखिए हमारा प्यारा भारत है। ये गुजरात देखने को मिलेगा, यहाँ दिल्ली देखने को मिलेगा।
आप क्या सोचते हैं इस पर? अपनी राय आप लोग जरूर दिया करिएगा, आपका पॉइंट व्यू क्या है इस तरह की घटनाओं पर। मन की रिक्तता, ये भी अच्छा कॉलम लिखा जाता है। जीवन किसी के व्यक्तिगत नियम से नहीं चलता और अपने प्राकृतिक नियम से संचालित होता है। जीवन में कई बार ऐसा होता है जब हम जिस वस्तु या उपलब्धि को बहुत तीव्र इच्छा के साथ चाहते हैं वह हमें नहीं मिलती है, तो फिर हम बलपूर्वक उसे पाने की चेष्टा करने लगते हैं। यह मनुष्य की बहुत बड़ी गलती होती है, क्योंकि इस प्रयास में हम अपने बहुमूल्य समय के साथ साथ अपनी ऊर्जा भी व्यर्थ बर्बाद कर देते हैं। इस तरह व्यक्ति अपनी मन को ढेर सारी नकारात्मकता से भर लेता है और इस बात को लेकर हमारी ये समझ जितनी स्पष्ट होगी, हमारा जीवन उतना ही बेहतर होगा। प्रकृति के प्रत्येक पहलू पर हमारा नियंत्रण नहीं हो सकता है। कभी-कभी प्रकृति पर चाहे प्रकृति यह चाहती है कि हमारे जीवन में और जीवन और मन में बहुत कुछ रिक्तता बनी रहे, ताकि वह उपयुक्त समय आने पर उस रिक्तता में कोई उचित उपयुक्त रचना कर उसे भरा जा सके। याद रहे कि किसी खाली कैनवास पर ही एक सुंदर चित्र की निर्मित संभव है, चित्र निर्मित है संभव है। खाली दिमाग या मन शैतान का घर होता है, लेकिन यह तब होता है जब हम उस खालीपन को संभालने संभालना ना जानते हों। उद्विग्न मन या फिर बहुत सारी नकारात्मकता से भरे मन के साथ हम अपने प्रगति में स्वयं ही बाधा बन जाते हैं। हमें इस बात पर ध्यान देने की आवश्यकता है कि हम अनंत की चाह में उलझ जाते हैं और फिर मन को शून्य करना भूल जाते हैं। और आप देखिए, जबकि जबकि अनंत का मार्ग भी शून्य से होकर ही गुजरता है। आध्यात्मिक मार्ग भी स्वयं को खाली करने पर ही जोर देता है, ताकि ईश्वर की अनंत ऊर्जा से उस खालीपन को भरा जा सके। मन के खालीपन के संबंध में चाणक्य ने कहा कि विवेकशील व्यक्ति अपने मन को खाली रखता है। एक बुद्धिमान व्यक्ति अपने मन को व्यर्थ की चीजों से खाली रखता है ताकि उसमें ज्ञान और सच्चाई का निवास हो सके। अच्छा, इंटरेस्टिंग कॉलम रहता है, देखा करिएगा, पढ़ा करिएगा। और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है, तो वहां जाकर आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। अंतहीन सुनवाई। इलाहाबाद उच्च न्यायालय में मथुरा के श्री कृष्ण जन्म स्थान एवं शाही ईदगाह मस्जिद मामले की सुनवाई के समय मंदिर पक्ष ने यह आरोप लगाया कि मंदिर पक्ष पुरानी बातें दोहराकर बहस को लंबा खींच रहा है। यहाँ भी आप देखते हैं कि हिंदू मुस्लिम हो रहा है, मंदिर मस्जिद की बात हो रही है और कहते हैं कि श्री कृष्ण के जन्म स्थान पर आप देखते हैं कि ये शाही ईदगाह मस्जिद का निर्माण किया गया है। एक आप लोग आप लोगों ने धार्मिक स्थल कानून के बारे में सुना होगा, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे के बारे में। और एक बात आप लोगों को यहाँ और बता देता हूँ, आप क्या बता देता हूँ कि एक उन्नीस सौ इक्यानवे में एक कानून लाया गया था जिसमें कहा गया था कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की डेट तय की गई थी कि इस दिन इसके पहले जो कुछ भी हुआ, चाहे वो मंदिर तोड़े गए हो, मस्जिद तोड़ी गई हो, किसी और धार्मिक स्थल को तोड़ा गया हो, वो सब भूल जाना पड़ेगा।
पंद्रह अगस्त को जहाँ मंदिर है वहाँ हमेशा मंदिर रहेगा, जहाँ मस्जिद है वहाँ हमेशा मस्जिद रहेगी। किसी भी धार्मिक स्थल में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। एक इसलिए किया गया था कि आगे इस तरह का विवाद ना हो, क्योंकि आप देखिए राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद के मामले ने दो समुदाय के बीच काफी खाई बांट दी थी, बहुत सारे दंगे हुए, लोग मारे गए, तो इस तरह की दोहराई ना जाए कोई घटना। लेकिन इस कानून को ही चुनौती दी गई है। और आप देखते हैं पता नहीं इस आरोप में कितना सच है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। कुछ समय पहले उच्च न्यायालय की ओर से भी यह कहा जा चुका है कि मस्जिद पक्ष के वकील पहले ही कही गई बातें फिर से ना दोहराएं। अब अगली सुनवाई इस माह के अंत में होगी। कहना कठिन है कि यह सुनवाई कितनी लंबी चलेगी। जो कहा जा सकता है कि यह एक यह वह यह यह है कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के निर्णय से असंतुष्ट पक्ष सर्वोच्च न्यायालय जाएगा, वहां भी इस मामले की लंबी सुनवाई चल सकती है। सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। और संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद तीन एक सौ चौबीस के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास में स्थापना हुई थी ना। यह तो अच्छा हुआ कि इस विवाद से जुड़े कई मामले की जो सुनवाई मथुरा की स्थानीय अदालत में हो रही थी, इन्हें इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने अपने यहाँ मंगवा लिया ताकि सदियों पुरानी इस प्रकरण का निस्तारण यथाशीघ्र किया जा सके। लेकिन फिलहाल ऐसा होता नहीं दिखता है, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने ईदगाह मस्जिद के सर्वेक्षण पर रोक लगा रखी है। वैसे जब काशी के ज्ञानवापी परीक्षा का सर्वेक्षण हो चुका है तब भी तब फिर न्याय और नीति यही कहती है कि मथुरा की ईदगाह मस्जिद का भी सर्वेक्षण हो, और जिसके बारे में यह मान्यता है कि उसका निर्माण श्री कृष्ण जन्म स्थान मंदिर पर ही किया गया है। इस, इसके वैसे ही दस्तावेज साक्ष्य उपलब्ध हैं जैसे ज्ञानवापी परिसर के हैं। काशी और मथुरा जैसे विवाद और भी हैं और इनमें से कुछ अदालतों में हैं। और जैसे कि मध्य प्रदेश के धार जिले की का भोजशाला परिसर, हिंदू पक्ष का यह मानना है कि यह देवी सरस्वती मंदिर है, जबकि मुस्लिम पक्ष का दावा है कि यहाँ कमाल मौला के नाम से बनी मस्जिद है। और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के एक निर्णय के चलते पिछले दो माह से अधिक समय से भोजशाला परिसर का सर्वे सर्वे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की ओर से हो रहा है। अठारह सौ इकसठ में हुई थी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना। इस तरह के कुछ और मामले भी उभर आए हैं। प्रश्न यह है कि आखिर ऐसे मामलों का निस्तारण कब और कैसे होगा? क्या यह उचित नहीं होगा कि इस तरह के जो भी प्रमुख मामले हैं उनका निपटारा एक निश्चित समय सीमा में किया जाए? यह तभी संभव है जब दोनों पक्षों के साथ साथ न्यायपालिका की भी इसके लिए तत्परता दिखाई। इसका कोई उचित नहीं है इस तरह के मामले की सुनवाई वर्षों तक होती है रहे। उचित यह होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऐसा कोई व्यवस्था करे जिससे मंदिर मस्जिद से जुड़े विवादों का पटक्षेप पटाक्षेप हो और देश आगे बढ़े। यह भी समय की मांग है कि सर्वोच्च न्यायालय पूजा स्थल अधिनियम की वैधानिकता की परख करे और इसे काशी मथुरा के साथ इस जैसे अन्य विवादों को भी सुलझाने में मदद मिले। कोई रास्ता निकले और जल्दी इस तरह के जो विवाद हैं वो खत्म हो, क्योंकि इन पर बहस होना, सम, दो समुदाय के बीच विवाद बढ़ना, मुझे लगता है इसमें कोई फायदा तो नहीं है।
ये आप देखेंगे बीमारी वक्त नहीं देखती। कोरोना के दौरान आयुर्वेद के महत्व को सिर्फ देश ही नहीं विदेश में ने भी समझा। इसके बावजूद भी आयुर्वेदिक पद्धति से उपचार की दिशा में उल्लेखनीय प्रगति नहीं दिखी। बिहार के इकलौते राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज सह अस्पताल को देखते देखकर तो ऐसा ही लगता है। यहाँ ओपीडी में हर रोज औसत 500 मरीज पहुँचते हैं और ये वैसे मरीज हैं जो उपचार के विभिन्न पद्धतियों के थक हार कर या सस्ते और कारगर चिकित्सा के ख्याल में से यहाँ आते हैं। कोरोना के पहले की स्थिति पर गौर करें तो ओपीडी में इतनी संख्या में मरीज नहीं आते हैं। जाहिर है कि लोगों का भरोसा इस चिकित्सा पद्धति पर बढ़ा है। ऐसे में यह जरूरी हो जाता है कि अस्पताल के संसाधनों को लोगों की जरूरतों के अनुरूप विकसित किया जाए। फिलहाल यहाँ दवा की कमी से मरीज जूझ रहे हैं। महज बत्तीस तरह की दवाएं ही वितरित की जा रही हैं और शेष दवा मरीजों को बाहर से खरीदनी पड़ रही हैं या उनकी जेब पर भारी पड़ रहा है। और दवा की कमी कमी के सवाल पर अधिकारी कहते हैं कि लोकसभा चुनाव की वजह से दवा खरीदी की प्रक्रिया रुक गई है। इसका मतलब तो यही हुआ कि चुनाव के पूर्व इसकी तैयारी नहीं की गई थी। बीमारी ना तो वक्त के दायरे में बंधी है और ना ही दवा के लिए अनुकूल समय का इंतजार किया जा सकता है या पूरी तरह प्रबंधन की चूक कही जा सकती है। एक वक्त ऐसा भी था जब मरीजों की न्यून संख्या की वजह से कॉलेज की मान्यता पर संकट के बादल घिरे रहते थे। अब एक सौ पचासी मरीज यहाँ भर्ती होकर उपचार कराते हैं। निश्चित रूप से लोगों का रुझान इस चिकित्सा पद्धति की ओर बढ़ा है। इस अवसर को हर तरह तरह से सहेजने की जरूरत है। एवरेस्ट के प्रथम आरोहण की कथा। देखिए एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट की अगर बात करें तो इसकी ऊंचाई कितनी है ये आप लोग बताइएगा, और कहाँ है, किस देश में है ये भी आप बताइए। कई बार हम लोग बात कर चुके हैं, अभी हाल ही में बात की थी, जो आपकी सुबह की क्लास रहती है उसमें भी हम लोगों ने बात की थी। उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन की सुबह साढ़े ग्यारह बजे न्यूजीलैंड के मधुमक्खी पालक एडमंड हिलेरी और नेपाल के शेरपा तेनजिंग नोर्गे ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा था। मानव सभ्यता के इतिहास में यह पहला अवसर था जब आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छियासी मीटर ऊंचे माउंट एवरेस्ट की को सफलतापूर्वक फतेह किया था और इस ऐतिहासिक अभियान ने पर्वतारोहण की दुनिया में एक नई प्रेरणा का संचार किया था। हिलेरी और तेनजिंग की इस महान उपलब्धि ने उन्हें अंतर्राष्ट्रीय ख्याति दिलाई और पर्वत पर्वतारोहण के क्षेत्र में उनके योगदान को अमर कर दिया। और हिमालय के सर्वोच्च शिखर पर वे लगभग पंद्रह मिनट तक रुके थे और इस दौरान तेनजिंग ने ब्रिटेन, नेपाल, संयुक्त राष्ट्र और भारत के झंडे लहराए। इन ऐतिहासिक पलों को हिलेरी ने कैमरे में कैद किया था। उनकी इस सफलता ने पर्वतारोहियों के लिए असंभव प्रतीत होने वाले इस लक्ष्य को संभव कर दिखाया। माउंट एवरेस्ट की उस प्रथम सफल चढ़ाई ने नेपाल के साथ साथ दोनों सफल पर्वतारोहियों की तकदीर भी बदल गई। एक तरफ जहां एवरेस्ट की पहली चढ़ाई ने दुनिया भर में पर्वतारोहण में रुचि बढ़ाई और नेपाल उसका हब बन गया, वहीं इससे दोनों पर्वतारोहियों की जिंदगी भी बदल गई। इससे न सिर्फ तो लोगों की ख्याति दुनिया भर में फैली, बल्कि उन्हें कई उपलब्धियों से भी नवाजा गया। मधुमक्खी पालन कर साधारण जीवन व्यतीत करने वाले एडमंड हिलेरी ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि पर्वतारोहण का उनका शौक एक दिन लोकप्रिय लोकप्रियता के शिखर पर पहुंच पहुंचा देगी। एवरेस्ट फतेह के बाद ब्रिटिश सरकार ने एडमंड हिलेरी को नाइटहुड सर की उपाधि दी थी। वे भारत में न्यूजीलैंड के उच्चायुक्त भी रहे। वहीं तेनजिंग नोर्गे के सम्मान में देश में राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार प्रदान किए गए थे। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई का जो सिलसिला आज से सात दशक पहले शुरू हुआ था, वह आज भी अनवरत अनवरत जारी है। पर्वतारोहण आज नेपाल में पर्यटन पर्यटन उद्योग का एक सशक्त माध्यम बन चुका है। हालांकि पर्वतारोहियों की भीड़ के कारण एवरेस्ट पर कार्बन पदचिन्ह भी व्यापक हो रहे हैं। परमिटों की संख्या सीमित करने के लिए नेपाल के सर्वोच्च न्यायालय की ओर से भी आदेश दिए जा रहे जाते रहे हैं। और आप देखते हैं दूसरी तरफ पर्वतारोहियों में सिविक सेंस और पर्यावरण मूल्यों की कमी के कारण आज माउंट एवरेस्ट कचरे के पहाड़ में तब्दील होता जा रहा है। इस मुद्दे पर जागरूकता फैलाने की जरूरत है ताकि भविष्य में इस ऐतिहासिक पर्वत चोटी की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके और यह सशक्त पर्यटन केंद्र के रूप में अपनी लोकप्रियता यथावत बरकरार रखे। ये आप देखिए, ये नेपाल है पड़ोसी, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों की सीमा लगती है हमारी। किससे? नेपाल से। ये टिप्पणियां हैं, ये भी देख सकते हैं। एक ये हमारे देश में काफ़ी समस्या है, अतिक्रमण की भेंट चढ़ते सार्वजनिक स्थल। जहां आप लोग देखें वहां अतिक्रमण आप लोगों को देखने को मिलेगा। अपने आसपास नज़र दौड़ाइए तो सार्वजनिक जगहों पर अतिक्रमण नजर आएगा। सड़क से लेकर खेल के मैदान, उद्यान और सामुदायिक भवनों पर अतिक्रमण शहरी नियोजन की पोल खोलता है। वर्ष 2050 तक भारतीय शहरों की आबादी दुगनी होने का अनुमान है। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार भारतीय शहर देश की कुल भूमि का तीन प्रतिशत हिस्सा आच्छादित करते हैं। नीति आयोग योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया था 2015 में। और राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पाद में इनका योगदान लगभग साठ प्रतिशत है। हमारे पास दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी शहरी संरचना है। देश में विश्व की कुल शहरी आबादी का ग्यारह प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। हालांकि देश में जिस तेजी से शहरीकरण बढ़ रहा है, उसी गति से शहर केंद्रित समस्याएं भी आकार ले रही हैं। अनियोजित शहरीकरण की वजह से शहरों में सार्वजनिक स्थल सिकुड़ते जा रहे हैं। बड़े महानगरों के साथ ही छोटे और मझोले शहरों के भीतर हरित क्षेत्र को बचाना भी चुनौतियां चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है। इसका असर लोगों के जीवन स्तर पर भी पड़ रहा है। और आप देखते हैं कि जो हरित क्षेत्र नहीं है तो उसका आप देखिए तापमान पर भी, जलवायु पर भी प्रभाव पड़ रहा है। सतत विकास के लिए जरूरी सार्वजनिक स्थल। तो संयुक्त राष्ट्र ने पा, पाया कि किसी भी शहर की अवसंरचना को टिकाऊ बनाने के लिए सार्वजनिक स्थल का अनुपात पचास प्रतिशत होना चाहिए। सार्वजनिक स्थल का अभाव शहरी जीवन में में गुणवत्ता की कमी, अपराध में वृद्धि, सामाजिक तनाव, स्वास्थ्य और पर्यावरण चुनौती के लेकर आता है। ये समस्याएं आप लोग नोट कर लीजिए। और देखिए संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और ऐसे युवाओं और किशोरों तक खेल एवं मनोरंजन संसाधनों की पहुंच कम होती है। यह अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से शहरों की उत्पादकता, आपदा प्रबंधन, मानवाधिकार, जलवायु, लैंगिक समानता और विरासत को कमजोर करता है। शहरों की अवसंरचना यदि ठोस ना हो तो सड़क और बिजली, पानी और दूरसंचार व्यवस्थाएं एक दो मौसम की मार भी नहीं झेल पाती हैं। और पुनर्निर्माण में धन श्रम की व्यापक हानि के साथ पर्यावरण प्रदूषित प्रदूषित होता है। और शहरी नियोजन की दीर्घकालिक रणनीति के अभाव से अवैध कॉलोनियां अस्तित्व में आती हैं और अतिक्रमण को सह देने वाले भ्रष्टाचार, भूमाफिया और अतिक्रमण कार्यों को पैर पसारने की अवसर भी देते हैं। दीर्घकालिक हो शहरी नियोजन तो आप देखिए सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय समय समय पर शहरों में अवैध अतिक्रमण के मुद्दे पर तल्ख टिप्पणियां करते रहे हैं। 2022 में सर्वोच्च न्यायालय ने तो इस मुद्दे पर नाराजगी जाहिर करते हुए इसे एक स्थायी समस्या करार दिया। शहरी नियोजन और भूमि राज्य के विषय केंद्र सरकार की भूमिका वित्तीय सहयोग के साथ परामर्शदात्री प्रकृति की है। अलग अलग राज्य सरकारों ने टाउन एंड कंट्री प्लानिंग के लिए नियम बनाए, लेकिन जमीनी स्तर पर इसके क्रियान्वयन में धांधली से अवैध कॉलोनियां और अतिक्रमण को बढ़ावा मिलता है। टाउन एंड कंट्री प्लानिंग को अद्यतन करने की आवश्यकता है। टाउन एंड कंट्री एक्ट के मुताबिक शहरों का मास्टर प्लान तैयार होना चाहिए। अधिकांश शहरों के विकास के लिए या तो मास्टर प्लान बनते ही नहीं है अथवा बनते हैं तो सिर्फ कागजों में कैद हो जाते हैं या कैद रह जाते हैं। मास्टर प्लान को यदि पारदर्शिता से क्रियान्वित किया जाए तो शहर के विकास में नागरिकों की सहभागिता सुनिश्चित होगी। National Institute of Urban Affair and के पूर्व पूर्व निदेशक हितेश वैद्य के मुताबिक जब तक जमीन से जुड़ी जानकारियां भू अभिलेख रजिस्ट्री व्यवस्थित नहीं होगी, अतिक्रमण पर रोक संभव नहीं है। कई जिलों में सरकारी जमीन कहाँ और किस रूप में है, इसकी पूरी जानकारी प्रशासन को होनी चाहिए। अतिक्रमण के कारणों को समझ समझकर ही इसके समाधान के उपाय करने होंगे। गांवों से शहरों की ओर आने वाले आर्थिक रूप से गरीब तबके के लिए रेंटल हाउसिंग अच्छा विकल्प साबित होगा। प्रवा प्रवासन की दर कितनी और इससे जुड़े तथ्य यदि हों तो योजनाओं का निर्माण और क्रियान्वयन प्रभावी होगा। शहरों में हरित क्षेत्र बढ़ाने से अतिक्रमण समेत प्रदूषण, बाढ़ और गिरते हुए भूजल स्तर जैसी चुनौतियों का बहुउद्देशीय समाधान निकलेगा। स्थानीय निकायों के सामने कौशल युक्त मानव संसाधन की कमी भी बड़ी चुनौती है। नीति आयोग ने 2021 में शहरी नियोजन में कौशल युक्त मानव संसाधन की मांग और आपूर्ति में अंतर को कम करने का सुझाव दिया था। नगर निगम, नगरीय प्रशासन एवं जिला प्रशासन के साथ निजी क्षेत्र की कंपनियां कंपनियों को भी अर्बन प्लानिंग से जुड़े विशेषज्ञ नियुक्त करने चाहिए। नगर निकायों की खराब आर्थिक सेहत भी सार्वजनिक स्थलों के विकास में बाधक है। बेहतर होगा कि नगर निकाय आय के अपने स्रोतों को मजबूत करें और सार्वजनिक संपत्ति पर अतिक्रमण स्थानीय निकायों की आमदनी को सीमित करता है। और आप देखिए कि सड़कों पर स्ट्रीट फूड जोन कॉलोनाइजर को आवासीय परियोजनाओं में पार्क और सामुदायिक भवन आदि की व्यवस्थाएं अनिवार्य की जानी चाहिए। प्राकृतिक जल निकायों पर अतिक्रमण और खराब जल निकासी व्यवस्था शहरी बाढ़ की वजह बन रही है। कई शहरों ने दिखाई राय। गौतम बुद्ध नगर, चंडीगढ़, विशाखापत्तनम, इंदौर, अहमदाबाद, जयपुर जैसे शहरों ने सही नियोजन की श्रेष्ठ प्रथाओं को अपनाकर सार्वजनिक भूमि को न सिर्फ अतिक्रमण से बचाया बल्कि इससे शहरी बाढ़ जैसी चुनौतियां भी हल होंगी और इन शहरों में अतिक्रमण की समस्या बिल्कुल खत्म हो गई है। ऐसा नहीं है कि लेकिन नहीं है, लेकिन मास्टर प्लान का मजबूती से क्रियान्वयन और दीर्घकालिक दृष्टिकोण के से दीर्घकालिक दृष्टिकोण ने अवसंरचना को मजबूत बनाया। अतिक्रमण विरोधी कोई भी मुहिम राजस्व स्थानीय निकाय और आप देखेंगे और जिला प्रशासन के समन्वित प्रयासों से ही संभव है। यदि आप देखिए राजनीतिक राजनीतिक इच्छा शक्ति हो तो अवैध कब्जे पर न सिर्फ रोक लग सकती है बल्कि इसे नागरिकों का समर्थन भी हासिल होगा। और आप देखिए अतिक्रमणकारियों के प्रति जीरो टॉलरेंस का परिणाम आज गुजरात के शहरी नियोजन में साफ नजर आता है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में पिछली सदी के अंतिम दशक में तत्कालीन नगरीय कल्याण एवं शहरा शहरी आवास मंत्री बाबूलाल गौर ने अतिक्रमण के विरुद्ध मुहिम शुरू की थी। आज वह भोपाल की सौंदर्य में मील का पत्थर मानी जाती है। और आप देखते हैं कि अतिक्रमण के विरुद्ध यदि हमारे राजनीतिक दल और जनप्रतिनिधि दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय दें तो सार्वजनिक संपत्ति सुरक्षित होने के साथ हमारे हमारे गली मोहल्ले, हाट बाजार सुंदर और पर्यावरण अनुकूल बनेंगे। अवैध कब्जे से मुक्त सार्वजनिक स्थल जलवायु जोखिम और कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए साथ आजीविकाओं को संरक्षित करेंगे। और तकनीक की मदद से निगरानी, अतिक्रमण पर रोकथाम के लिए आधुनिक तकनीक को अपनाए जाने की जरूरत है। देश भर में भौगोलिक सर्वेक्षण व्यवसाय जीआईएस, नेविगेशन सेंसर आधारित निगरानी, उपग्रह मानचित्रण, जियो फेंसिंग और ड्रोन तकनीक का अधिक से अधिक उपयोग किया जाए। नगर नियोजन एक सतत प्रक्रिया है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण पर्यावरण सभा यूएन हैबिटेट के जरिए विश्व के नब्बे देशों में शहरी नियोजन को लेकर तकनीकी सहयोग कर रहा है। 2016 में इक्वाडोर इक्वाडोर की राजधानी क्विटो में ग्लोबल हैबिटेट कॉन्फ्रेंस में UN Habitat global urban monitoring framework पर सहमति बनी और इसमें सार्वजनिक स्थलों के विकास से जुड़ी नीतियों के लिए तथ्यों के संकलन का विशेष अहमियत दी गई। संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रस्तुत किए गए सतत विकास लक्ष्य समावेशी शहरी और समुदाय क्रमांक ग्यारह को हासिल करने में भी इस सार्वजनिक स्थलों का विकास सहायक है। सार्वजनिक स्थलों को अतिक्रमण की भेंट चढ़ने से पहले उन्हें हरित परिक्षेत्र, जल उपचार, कचरा पुनर्चक्रण, सामुदायिक एवं मनोरंजन केंद्र तथा स्ट्रीट फूड जोन के रूप में विकसित किया जाना चाहिए। आर्द्रभूमि या तालाब तथा जल संरचनाओं को अतिक्रमणकारियों से मुक्त कराने से शहरों से लेकर गांवों को नया जीवन दिया जा सकता है।
देखिए, अतिक्रमण की जो समस्याएं हैं उनको नोट कर लेना है आपको और इनका जो समाधान हो सकता है उस पर भी बात कर लेनी है। एक सामान्य जानकारी तो रखना है क्योंकि क्वेश्चंस कभी भी पूछा जा सकता है, मुख्य परीक्षा में भी पूछ लेगा आपसे। शिकायत निवारण तंत्र की आवश्यकता, तो सर्वोच्च न्यायालय ने राजमार्गों पर अनियमित निरीक्षण, अतिक्रमण और अवैध कब्जे की शिकायत पर कार्रवाई तंत्र तंत्र स्थापित करने का सुझाव दिया। और केंद्र सरकार ने राजमार्ग के दोनों ओर 10 मीटर की दूरी पर किसी तरह के निर्माण पर प्रतिबंध लगा लगाया। और सर्वोच्च न्यायालय ने जिस तरह के सर्व जिस तरह के शिकायत निवारण तंत्र की व्यवस्था राष्ट्रीय राजमार्ग के संदर्भ में की, वैसी व्यवस्था शहरों और गांव के भीतर होने होने वाले अतिक्रमण के विरोध भी करनी होगी। रेल मंत्रालय के अनुसार रेलवे की सात सौ बयासी हेक्टेयर भूमि पर अवैध कब्जा है। साल 2018-19 से 2022-23 बीच के बीच भारतीय रेलवे ने तैंतीस दशमलव सड़सठ हेक्टेयर भूमि अतिक्रमण से मुक्त कराई है। रेलवे ने अपनी जमीन पर निगरानी के लिए ट्रैक एवं भूमि प्रबंधन मॉड्यूल विकसित किए हैं। रेलवे द्वारा अतिक्रमण हटाने को लेकर लगातार सर्वेक्षण होते हैं। एक आंकड़ों के मुताबिक देश में बत्तीस लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ इक्यानवे एकड़ भूमि पर अतिक्रमण किया जा चुका है। ये आंकड़े भी आप लोग बता सकते हैं। अतिक्रमण का मुद्दा समाज के दोहरे चरित्र को उजागर करता है। घर से लेकर दुकान दुकान और सड़क किनारे अक्सर पा, अवसर पाते ही लोग अतिक्रमण की फिराक में रहते हैं। कई जगह अवैध कब्जे का खेल व्यवसायिक तंत्र और संगठित अपराध का रूप ले चुका है। अतिक्रमणकारियों पर सख्त कार्रवाई न होने से नियमों का पालन करने वाले कर्तव्यनिष्ठ नागरिकों को भी हताशा होती है। अतिक्रमण और उसको मिलने वाले राज, राजनीतिक संरक्षण के बीच समाधान की राय जनभागीदारी से निकलेगी। शहरी आर डब्ल्यू ए से लेकर ग्राम सभाओं को अतिक्रमण विरोधी मुहिम को जोड़ना होगा। इससे सार्वजनिक संपत्ति पर निगरानी तंत्र सुदृढ़ होने के साथ अतिक्रमण विरोधी कार्रवाइयों में शामिल नागरिकों के साथ मिलेगा, कार्रवाइयों में नागरिकों का साथ भी मिलेगा। तो अच्छा कॉलम लिखा गया है, क्या अच्छा editorial है। इस तरह के editorial होना चाहिए तो मजा आएगा आपको। नेताजी के लिए इवेंट मैनेजमेंट, खरी खरी तंज कसा जाता है। ये चुनाव की बातें हो रही हैं, पढ़ना हो तो इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। प्रकृति की अनदेखी का नतीजा, अब आप देखिए जिस तरह से गर्मी का नतीजा हम लोग भुगत रहे हैं उसी की बातें हो रही हैं। देश में इस दिन इन दिनों गर्मी प्रचंड है, है या नहीं? प्रचंड गर्मी और हीट वेव यानी लू चलने से लोगों में ब्रेन हेमरेज, डिहाइड्रेशन और हार्ट हार्ट अटैक के मामले बढ़ गए हैं। कई शहरों में तापमान 50 डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया है। गत दिनों ऑस्ट्रेलिया के मोनाश विश्वविद्यालय में हुए एक अध्ययन में बताया गया कि लू से जुड़ी मौतें गर्मी से मरने मरने वालों की कुल संख्या का लगभग एक तिहाई और विश्व भर में हुई कुल मौतों का एक प्रतिशत है। और पिछले तीस वर्षों के आंकड़ों के अनुसार हर वर्ष गर्मी में एक दशमलव तिरपन लाख अतिरिक्त लोगों की जान चली जाती है। ये आंकड़े आप बता सकते हैं, जिसमें से लगभग आप देखिए आधी मौतें एशिया में और तीस प्रतिशत से ज़्यादा यूरोप में होती हैं। भारत में हर साल तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की लू के कारण मौत हो जाती है। आप समझ रहे हैं, हर साल तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत होती है भारत में लू के कारण। कई शोधों में यह बात स्पष्ट हो चुकी धरती कि धरती का तापमान लगातार बढ़ रहा है। इसके साथ ही मौसम का चक्कर भी अनियमित हो रहा है। आप लोग पहले देखिए, गांव में आप लोगों को बता दूं, हमारे गांव में कूलर पंखे की जरूरत नहीं होती थी, इतने पेड़ होते थे, लोग पेड़ के नीचे सो जाते थे रात में। आज आप देखिए वहां भी कूलर लग रहे हैं, एसी लग रहे हैं, आप समझ सकते हैं, फिर भी वो भी काम नहीं कर रहे हैं। इसके साथ ही मौसम का चक्कर भी अनियमित हुआ है। आप देखते हैं कि कभी भी बारिश होने लगती है, कभी भी सर्दी आ जाती है, कभी भी कब क्या हो जाए मौसम मालूम ही नहीं चलता है कुछ। कहाँ कहीं बाढ़ आ जाती है देश में, देखते हैं कहीं सूखा पड़ जाता है। कुछ समय पहले assessment of climate change over the Indian region नामक रिपोर्ट में भी बताया गया था कि अगर जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बड़े कदम नहीं उठाए गए तो लू के थपेड़ों में तीन से चार गुना बढ़ोतरी दिखाई देगी और समुद्र का जलस्तर तीस सेंटीमीटर तक बढ़ सकता है। हमें यह समझना होगा कि प्रकृति को सम्मान देकर ही हम इससे बच पाएंगे। जब हम प्रकृति का सम्मान नहीं करते हैं तो वह प्रत्यक्ष रूप से हमें हानि पहुंचाती है ही है, परोक्ष रूप से भी हमारे सामने कई समस्याएं खड़ी करती है। खिलते हुए फूल, सुहावनी हवा, पेड़ पौधे, जीव जंतु, ऊंचाई से गिरते झरने, बहता हुआ पानी, नदियां एवं पहाड़, सूरज, चांद, तारे, ये सब प्रकृति के ही अवयव हैं। पता है, हमारे यहाँ एक पहाड़ था, उसमें से आप देखते हैं कि बरसात होने के बाद पानी कई महीनों तक झिरता रहता था, थोड़ा थोड़ा पानी निकलता था रहता था। लोग कहते थे कि यहाँ सिद्धि है, भगवान की कृपा है यहाँ। अब आप देखिए वो कृपा भी खत्म हो गई, वो पहाड़ में पानी ही नहीं रुक पा रहा है, पेड़ काट दिए गए तो अब पानी वहाँ तरसने लगे लोग, कुएं नीचे खोदते जा रहे हैं, तो वही परेशानी है। और कोई जागरूक भी नहीं है। लोग सोचते हैं सरकार करेगी, सरकार सोचती है कुछ और। और आपने देखा होगा, देखिए पेड़, रोड देखा होगा, रोड के आसपास पेड़ लगाए जाते हैं, हमारे यहाँ हर साल लगाए जाते हैं बरसात के टाइम में, और पेड़ लगाने के बाद भूल जाते हैं उसे। आप देखते हैं कि जानवर खा लेते हैं, सूख जाते हैं, पानी नहीं मिल पाता है। तो थोड़ा ध्यान देना चाहिए। कल्पना कीजिए, कल्पना कीजिए कि इसमें रो रहित, इनसे रहित धरती हमें कैसे दिखाई देगी। और हाँ, यह हम सबके कर्तव्य है कि धरती के इन आभूषणों की चमक फीकी ना पड़ने दें। हमें यह समझना होगा कि यह धरती सुंदर होगी, सुंदर रहेगी तो हमारा जीवन भी सुंदर रहेगा। प्रदूषण और धरती का ताप बढ़ने के कारण संपूर्ण विश्व को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसमें सूखा, बाढ़, तापमान बढ़ना, ग्लेशियरों का पिघलना, समुद्र का स्तर बढ़ना, अनेक जीव जंतुओं और पेड़ पौधों का विलुप्त होने होना शामिल है। आप खुद जानते हैं, छोटी चिड़िया आती थी जो घर में आप देखते कि अंडे देती थी, बच्चे निकालती थी और हम लोगों को चहलते हुए बोलते हुए सुनाई दे देती थी। अब वो आप देखते गायब हो गई। गीदड़ आपने देखा होगा, अब वो भी आप देखिए, चील आपने देखे होंगे गांव की तरफ उड़ते थे, वो भी अब गायब हो रहे हैं।
और आप देखिए, पिछले दिनों International Union for the Conservation of Nature द्वारा जारी रिपोर्ट में बताया गया था कि जलवायु परिवर्तन के कारण महिलाओं और लड़कियों के प्रति होने वाली हिंसा में इजाफा हुआ। गरीब देशों में जलवायु परिवर्तन के कारण संसाधन बर्बाद हो रहे हैं। जलवायु परिवर्तन से जूझ रहे इलाकों में संसाधनों पर काबिज होने के लिए वर्ग संघर्ष वर्ग संघर्ष जारी है। और आप देखिए, हालांकि प्राचीन समय में हमने प्रकृति के से कई रिश्ते जोड़े, प्रकृति के विभिन्न अवयवों को हमने अपने परिवार का तरह माना, प्रकृति के इन अवयवों को हमने ईश्वर का दर्जा भी दिया। तभी तो आज हम आज तक धरती को धरती माता, तुलसी को तुलसी माता, गाय को गौ माता, सांप को नाग देवता, गंगा को गंगा मैया, चांद को चांदा चंदा मामा, सूरज को सूर्य देवता, क्योंकि ना हमें इस दौर में इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए प्रकृति से प्यार का एक नया रिश्ता जोड़ें। जैसे एक स्त्री माँ, बहन, बेटी और बेटी किसी भी रूप में हमारे सामने हो सकती है, उसी तरह प्रकृति भी विभिन्न रूपों में हमारे सामने हो सकती है। हम प्रकृति से जितना ज़्यादा प्यार करेंगे, हमारे रिश्तों के बीच भी यह उतना ही प्यार बढ़ाएगी। इस दौर में हम कई स्तरों पर मानसिक तनाव से जूझ रहे हैं। इसका एक बड़ा कारण यह भी है कि इस दौर में हम लगातार प्रकृति से दूर होकर तांत्रिक हो, यांत्रिक होते जा रहे हैं। प्रकृति से दूर होना हमें भावनात्मक स्तर पर भी कमजोर कर रहा है। महानगरों में निवास करने वाले लोग कभी कई दिन, कई दिनों तक प्रकृति के दर्शन ही नहीं कर पाते हैं। सुबह फ्लैट से बाहर निकलकर जाम से जूझते हुए कार्यालय पहुंचना तथा शाम को पुनः जाम से जूझते हुए घर पहुंचना उनकी नीति बन चुकी है। और ऐसी स्थिति में शरीर के अंदर पहुंची प्रदूषित वायु जीवन की लय बिगाड़ देती है। जीवन की इस लय को सुधारने के लिए हमें प्रकृति के सानिध्य में समय बिताना चाहिए। दरअसल हमने प्रकृति का ध्यान रखना इसलिए छोड़ दिया क्योंकि हम प्रकृति से प्यार का रिश्ता नहीं जोड़ पा रहे हैं। आज प्रकृति को बचाने के लिए विभिन्न कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, लेकिन प्रकृति के जख्म बढ़ने की बढ़ते ही जा रहे हैं। एक कार्यक्रम केवल कुछ लोगों की जेब भर रहे हैं और इनके जरिए केवल औपचारिकता निभाई जा रही है। इस दौर में हमें प्रकृति का महत्व समझना होगा और प्रकृति का महत्व समझकर ही हम इस प्रकृति की रक्षा कर सकते हैं। आप लोग भी इस पर अपने पॉइंट व्यू दिया करिएगा, अपनी एक, अपनी एक तरह से सुझाव आप दिया करिएगा, बताया करिएगा थोड़ा, ठीक है। कोई उदाहरण हुआ करे इस तरह का, आपके यहाँ कोई घटना आप लोग याद हुआ करे तो वो भी बता सकते हैं आप लोग। तो इस तरह से आप देखेंगे कि दैनिक जागरण का जो संपादकीय पार्ट है उसकी कहानी खत्म होती है। मैंने जैसा कि कहा ना, जनसत्ता का एक आर्टिकल बड़ा अच्छा लगता है मुझे, काम का भी रहता है आपके लिए। धरती की धा, धाती सहेजती स्त्रियां, पर्यावरण, जलवायु, परिस्थितिकी, ये सब आप लोग पढ़ते हैं ना। सत्तर के दशक में दार्शनिकों ने स्त्रीवादी विचारधारा में एक नई परिकल्पना जोड़ी जिसे इको फे, फेमिनिज्म यानी पारिस्थितिकी स्त्रीवाद कहा जाता है। और इसमें प्रकृति और महिलाओं में समानता स्थापित करते हुए उनकी परेशानियों को उजागर किया जाता है। पारिस्थितिक स्त्रीवाद की अवधारणा का श्रेय फ्रांसीसी स्त्रीवादी चिंतक फ्रांसवा दा यूबॉन को जाता है और जिस जिन्होंने 1974 में प्रकाशित लेख ले फेमिनिज्म और लामार्ट में इसका उल्लेख किया है। और पृथ्वी और पृथ्वी की समानार्थ स्त्री ने खुद को पृथ्वी और अन्य शोषित जातियों नस्लों को बचाने के लिए आंदोलन शुरू किया। और प्राकृतिक संसाधन, वन, मिट्टी, जल से महिलाओं का सीधा और गहरा संबंध है। प्राचीन काल से महिलाओं और आदिवासियों को ही प्रकृति का संरक्षक माना गया है। आदिवासी समाज वन संपदा की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से महिलाओं की मानी जाती है। पर्यावरण संरक्षण, खासकर वन संरक्षण को लेकर महिलाएं शुरू से ही जागरूक रही हैं। हमारे देश में महिलाओं ने अपनी अपने जमीनी अनुभवों से पर्यावरण की बहस में एक अलग दृष्टिकोण पेश किया है। गरीब महिलाओं के जीवन को भी पर्यावरण सुरक्षा के मुद्दे पर विभाजित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वे मुद्दों को व्यापक और समग्र परिप्रेक्ष्य में देखती हैं। वे स्पष्ट रूप से समझती हैं कि अर्थशास्त्र और पर्यावरण एक दूसरे पर निर्भर है। उन्हें पता है कि पानी और बिजली की बचत से पैसे और पर्यावरण दोनों को बचाया जा सकता है। महिलाएं अपने घर की हर चीज़ के उपयोग को का रास्ता खोज लेती हैं, मसलन सब्जी के डंठल की सब्जी हो या फटे पुराने कपड़े की कथरी। और जब हम भारतीय परंपरा और अपने आदिवासी जीवन को देखते हैं और जिसका आधार प्रकृति है, उसमें दो घास से लेकर बाघ तक को बचाने के उपाय हैं। हमारी पुरखिनों ने सम्मान दिया, प्रकृति ने भी उसकी रक्षा की। बह बहनापे के साथ महिलाएं पृथ्वी का ख्याल रखती रही हैं। इस ग्रह के संसाधनों का उपभोग के समय खुद के स्त्री विषय में स्त्री यह सोचती है कि खुद और पृथ्वी पर लोगों के निर्विवाद नियंत्रण पर अंकुश लगे। एक बात आपको पता है, बरगद का पेड़ आप लोग देखते हैं ना, उसे आप देखते हैं कि हमारे यहाँ काटा नहीं जाता है। उसमें कहते हैं कि भगवान वास करते हैं, देवता रहते हैं, भगवान रहते हैं, इसीलिए आप देखते हैं कि उसकी रक्षा की जाती है। मुझे लगता है कि कभी कभी देखिए पर्यावरण को, पेड़ों को बचाने के लिए एक तरह से इस तरह की मान्यताएं अगर दी हुई हैं तो अच्छी मान्यताएं। ये पीपल के पेड़ को कहते हैं कि पीपल के पेड़ को भी नहीं काटा जाता, उसमें भी कोई किसी देवता के वास की बात होती है। अब आप देखिए वैज्ञानिक तरीके से देखिए, पीपल का पेड़ ऑक्सीजन देता है, तो उसे बचाने के लिए आप देखिए किसी ने अध्यात्म का सहारा ले लिया, धर्म का सहारा ले लिया, किसी ने आप देखिए पर्यावरण का सहारा ले लिया, कुछ ना कुछ कारण जरूर है। इस बीच अध्ययनों से पता चलता है कि महिलाओं में दूसरों की देखभाल करने के मामले में उच्च स्तर का समाजीकरण होता है। इस वजह से उनमें पर्यावरण के प्रति जागरूकता की संभावना बढ़ जाती। आज भी अधिकांश महिलाएं घर के कामों, कचरा निपटान, घरेलू खरीदारी, कपड़े धोने आदि की जिम्मेदारी निभाती हैं। इसलिए इसलिए धरती रक्षक अधिकांश उत्पाद महिला उपभोक्ता केंद्रित होते हैं। और आप देखें कि फिर सभ्यता के विकास के कालक्रम में पर्यावरण संरक्षण को महिलाओं ने व्रत त्योहार से जोड़ दिया, जिसका प्रत्यक्ष उदाहरण आज भी महिलाएं महिलाओं द्वारा व्रत त्योहारों के अवसर पर या तो या यूं ही प्रतिदिन क्रियाकलापों और पूजा अर्चना में उन अनेक वृक्ष यथा पीपल, तुलसी, आंवला, अशोक, बेल, समी, नीम आदि आदि वृक्षों, उनके पुष्पों, विभिन्न पशुओं जैसे गाय, बैल, चूहा, घोड़ा, सांप, बंदर, उल्लू आदि को सम्मिलित करना और उनकी पूजा अर्चना के माध्यम से संरक्षित करना देखने को मिलता है।
यही नहीं, जल स्रोतों के प्रति भी संरक्षण की भावना महिलाओं के प्राचीन काल से ही चली आ रही है, जैसे गंगा पूजन, कुआं पूजन, तालाब पूजन। इस प्रकार स्पष्ट है कि संपूर्ण परिस्थिति को संतुलित बनाए रखने के प्रति महिलाएं सदा से अग्रणी रही हैं। हमारी भारतीय संस्कृति में रची बसी महिलाओं के प्रकृति के संरक्षण की भावना पीढ़ी दर पीढ़ी होती चली गई। अब आप देखिए, ये पॉइंट आप लोग अपने निबंध में शामिल कर सकते हैं जब आप लोग लिख रहे हो निबंध। प्राकृतिक संसाधनों की कमी और पर्यावरण क्षय का महिलाओं के समय, आय और स्वास्थ्य पर सीधा प्रभाव पड़ता है। भारत की सामाजिक संरचना, खासकर आप देखेंगे, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में पर्यावरण प्रदूषण ने महिलाओं की जीवन शैली को बुरी तरह प्रभावित किया है। यही कारण है कि पर्यावरण और प्रकृति से सीधे संपर्क में रहने के कारण ग्रामीण महिलाएं पर्यावरण संरक्षण के प्रति अधिक सचेष्ट हैं। आज बचे कुछ जंगली क्षेत्रों में जहां अंधाधुंध पेड़ काटे जा रहे हैं, जलाने के लिए महिलाओं को लकड़ी एकत्रित करने के कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। खासकर रेगिस्तानी इलाकों, पठारी तथा पहाड़ी क्षेत्रों में पानी जुटाने का भी दायित्व महिलाओं पर है। पानी के लिए उन्हें 10 से 15 किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता है। और इस तरह महिलाएं, इस तरह पर्यावरण संरक्षण में महिलाओं ने विशेष भूमिका निभाई है। खासकर ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं के योगदान को कभी नहीं भुलाया जा सकता है। इन महिलाओं ने अपने आसपास की पर्यावरण समस्याओं को सुलझाने की कोशिश भी की है। भारत के पर्वतीय क्षेत्र में अपनी पहचान बना चुके चिपको आंदोलन ने पर्यावरण संरक्षण, खासकर वन संरक्षण की दिशा में एक नई चेतना पैदा की है। अब देखिए, पर्यावरण के बारे में आप लिख रहे हैं, कहीं निबंध लिख रहे हैं, आंसर राइटिंग कर रहे हैं, प्रकृति के बारे में कहीं लिख रहे हैं, तो ये आप लोग महिलाओं का योगदान जिस तरह से रहा है, हो सकता है उस पर आप बता सकते हैं। यह आंदोलन पूरी तरह महिलाओं से जुड़ा है। आज भी पहाड़ों पर महिलाएं यही प्रक्रिया अपनाकर पेड़ों को बचाने में लगी हैं। यह चिपको आंदोलन उत्तराखंड के पर्वतीय जिलों चमोली, कुमाऊं, गढ़वाल, पिथौरागढ़ आदि में प्रारंभ हुआ और जंगलों के विनाश के विरुद्ध सफल आंदोलन के रूप में पूरी दुनिया में सहारा सराहा जा चुका है। इस आंदोलन का संचालन करने वाली पहाड़ी ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली निरक्षर और अनपढ़ महिलाएं हैं। पर्यावरण संरक्षण के साथ आप देखिए, भारतीय महिलाओं की प्रत्यक्ष चिंता 1731 में ही दिखाई दे गई थी। महाराजा अभय सिंह ने किले के निर्माण के लिए बिश्नोई समाज द्वारा पूजित खेजड़ी के पेड़ों को काटने का शाही आदेश दिया। इसका विरोध करते हुए अमृता देवी के नेतृत्व में गांव वालों ने असहमति का एक नया रूप प्रस्तुत किया और अहिंसक ग्रामीणों ने पेड़ों को गले लगा लिया था। और इस आंदोलन में अमृता देवी के साथ उनकी तीन बेटियों और तीन सौ तिरसठ ग्रामीणों के लिए सिर कलम कर दिए गए थे। अब आप सोचिए, पेड़ों को बचाने के लिए राजस्थान में उदयपुर के निकट ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाएं और उसर और रेतीली भूमि को हरे भरे खेतों में बदल रही हैं। ये उदाहरण आप लोग बता सकते हैं। हिमाचल प्रदेश की महिलाएं भी पर्यावरण संरक्षण कार्यक्रम में इस किसी से पीछे नहीं है। कर्नाटक का अप्पिको आंदोलन महत्वपूर्ण पर्यावरण संरक्षण आंदोलन है। 2021 में कर्नाटक की आदिवासी महिला तुलसी गौड़ा ने को तीन हजार कितना तीस हजार से अधिक पेड़ लगाने का के कारण पद्मश्री से सम्मानित किया गया है।
केरल के पश्चिमी घाट के दक्षिणी छोर में साइलेंट वैली महत्वपूर्ण जो जैव विविधता हॉट हॉटस्पॉट में से एक है। साइलेंट वैली आंदोलन केरल सरकार के एक फैसले के खिलाफ था। वहाँ पनबिजली परियोजनाओं के लिए एक बांध का निर्माण प्रस्तावित था। मलयालम कवयित्री और पर्यावरणविद सुगाथा कुमारी इसमें प्रमुख नेता रही। फलस्वरूप परियोजना को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के व्यक्तिगत हस्तक्षेप के बाद केरल सरकार ने रद्द किया था। उन्नीस सौ चौरासी में साइलेंट वैली को राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। और इस प्रकार संस्कृति, धर्म, साहित्य में महिलाओं और प्रकृति के बीच संबंधों की खोज करता पारिस्थितिक स्त्रीवाद भारत की जीवन शैली में है। जरूरत पड़ने पर महिलाओं ने संघर्ष किया, खुद से अधिक इसके धरती के साथ बह बहनापा निभाया। आज भी आप देखिए विकास के नाम पर कटते पेड़ों को बचाने के लिए महिलाएं तैयार हैं। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के संपादकीय पाठ की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल मेरे लिए हुआ करे, खासकर कोई सुझाव भी हुआ करे तो बताया करिएगा। अब ईमानदारी से तैयारी कर, करिए आप लोग, और ईमानदारी से देंगे, सौ परसेंट अपना देंगे तो मैं कहता हूँ सौ परसेंट पॉजिटिव रिजल्ट भी आएगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं होना चाहिए। धन्यवाद।